भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, मुख्यमंत्री स्रिमान्ट सिवराश्वी चवाण, केंद्रियम मंत्री मंडल की मेरे सहयोगी गाण, सिमान नरेंद्रसी जी तोमार, विरेंद्र कुमार जी, जोतिजाद दित्य सिंधिया जी, अन्य सभी महानुभाव और यहां इतनी बड़ी तादाद में पधारे हुए मेरे सभी परिवार जनों, गुवालियर की इस एतियासिक धर्ती को मेरा शत शत नमन, यह धर्ती, साहस, स्वाविमान, सैन्यगोरों, संगीत, स्वाद और सर्षों का प्रतीक है, गुवालियर ने देश के लिए एक से एक क्रांति वीर दिये, गुवालियर चम्मल ने राष्ट रक्षा के लिए हमारी सेना के लिए अपनी वीर संताने दिये हैं, गुवालियर ने भाजपा की नीती और नेत्रुत्व को भी आकार दिया है, राज माता विजया राजे सिंधिया जी, कुशाबाव ठाकरे जी, अटल्वेहरी वादपाई जी को गुवालियर की मिट्टी ने गड़ा है, ये धर्ती अपने आप में एक प्रेरणा है, इस मिट्टी से जो भी देशभक्त निकला, उसने खुद को राश्ट्र के लिए खपा दिया, उसने अपना जीवन राश्ट्र के नाम कर दिया, मेरे परिबार जनों, हम जैसे करोडों भारतियों को देश की आजहादी के लिए लड़ने का सवभाग्य नहीं मिला, लेकिन भारत को विक्सित बनाने, भारत को सम्रिद्य बनाने का दाईत्वा हम सब पर कंदों पर है, आज भी इस मिशन को आगे बढ़ाने, फिर एक बार मैं आपके बीच ग्वालियर आया हूँ, अब यहाँ लगबग उननीस हजार करोड रुपिये के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है, और मैं देख रहा था, कि एक के बाद एक लोकारपन की या सिलान्यास के कर्टेन खुल रहे थे, इतनी बार कर्टेन खुले कि आप तालिया बजाते ठक गए, आप कलपणा कर सकते हैं, कि एक साल में कोई सरकार जितने लोकारपन और शिलान्यास का काम नहीं कर सकती, आज एक दिन में हमारी सरकार कर सकती है, और लोक तालिय बजाते ठक जाते हैं, इतने काम करने का सामर्त रखते हैं, मेरे परिवार जनों, दसारे, धंतेरास, और दिपावली से पहले, मद्द प्रदेश के करीब सवा दो लाग परिवार, आज अपने नए घर में गरह प्रवेश कर रहे हैं, आज कनेक्टिविटी के भी कई प्रोजेक्ट का यहां शुभारंब हुआ है, उज्जेन में विक्रम उद्योगपुरी और इंदोर में मल्टी मोडल लोजिस्टिक पार्क, मद्द प्रदेश के अउद्योगी करण का विस्तार करेंगे, यहां के युवाओं के लिए हजारों नए रोजगार उसके लिए निर्मान होने वाले हैं, नए अवसर बनने वाले हैं, आज आई आई टी इंदोर में भी बहुत काम नए शुड़ू हुए, आज ग्वालियर के साथ साथ विदिशा, बैतूल, कटनी, बुरानपूर, नर्सीपूर, दमो और साजापूर को नए स्वास्त केंद्र भी मिले हैं, ये केंद्रा आईश्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्रेक्टर मिशन के तहद बने, इनमें गंभीर बिमारियों के इलाज की सुविदा है, मैं इन सभी के लिए आप सबको मंत्रप्रदेश के मेरे परिवार जनों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, साथियों, ये जो इतने सारे काम है, ये डबल इंजिन सरकार के साजा प्रयासों का परिणाम है, जब दिल्ली और भोपाल दोनों जगह समान सोच वाली जनता जनार्दन को समर्पिज सरकार होती है, तब ऐसे काम और तेजगती से होते हैं, इसलिए आज मद्रदेश का भरोसा डबल इंजिन सरकार पर है, डबल इंजिनियानी, एमपी का डबल विकार, मेरे परिवार जनों, बीते वर्षों में हमारी सरकार मद्रदेश को बिमारू राज्य से देश के तॉप टेन राज्यों में ले आई है, यहां से अब हमारा लक्ष मद्रदेश को देश के टॉप तीन राज्यों में ले जाने का है, एमपी, टॉप थ्री में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, एमपी का थान टॉप तीन में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, बड़े गर्व के साथ तीन तक पहुच राज़ नहीं पहुच राज़ यह काम कौन कर सकता है, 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 यह गारंटी कौन दे सकता है, यह गारंटी कौन दे सकता है, आपका जबाब गलत है, यह गारंटी, यह गारंटी, एक जिम्मेदार नागरिक के नाते, आपका एक वोट, आपका एक वोट मद्द प्रिदेश को नंबर तीन पर ले जा सकता है जी, डबन एंजिन को दिया आपका हर वोट, MP को टॉप थ्री में पहुचाएगा, मेरे परिवार जनो, MP का विकास भो लोग नहीं कर सकते, जिनके पास ना तो कोई नई सोच है, न विकास का रोड मैप है, इन लोगों का सिर्फ एक ही काम है, देश की प्रगती से नफरात, भारत की योजनाओं से नफरात, अपनी नफरत में ये देश की उप्लग्द्यों को भी भूल जाते हैं, आज आप देखिये, पूरी दुनिया भारत का गवरवगान कर रही है, दुनिया में भारत का डंका बज रहा है कर नहीं बज रहा है, बज रहा है कर नहीं बज रहा है, आज दुनिया को भारत में अपना भविश्य दिखता है, लेकिन जो राज नीती में उल्जे हुए है कुर्सी के सिवा जिनको कुछ नजर नहीं आते उन्हें आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बजना भी अच्छा नहीं लगता है भारत सोचिये दोस्तों नव वर्षों में दसवे नंबर से पांचवे नंबर की आर्थीक ताकत बन गया है लेकिन ये विकास विरोधी लोग ये सिद्ध करने में जुटे है कि ऐसा हुआ ही नहीं है मोधी ने गरंटी दी है कि अगले कायरकाल में भारत दुनिया की टॉप तीन इकोनोमी में एक नाम हमारे हिंदुस्तान का होगा इससे भी सत्ता भूखे कुछ लोगों के पेट में दर्द हो रहा है मेरे परिवार जनो विकास विरोधी लोगों को देश ने छेट दसक दिये थे साट साल कोई कम समय नहीं होता है अगर नौ साल में इतना काम हो सकता है तो साट साल में कितना हो सकता था उनके पास भी मोका था वो नहीं कर पाए ये उनकी नाकामी है वो तब भी गरीबों की भावनाओं से खेलते थे आज भी वही खेल खेल रहे है वो तब भी जात पात के नाम पर समाज को बाढ़ते दे आज भी वही पाप कर रहे है वो तब भी आकंट प्रस्टाचार में डुबे रहते थे और आज तो वो एक से बढ़ करें गोर प्रस्टाचारी हो गए है वो तब भी सिर्फ और सिर्फ एक परिवार का गवरवगान करते थे आज भी वो ही करने में वो अपना भविश्य देखते हैं इसलिए उनको देश का गवरवगान पसंद नहीं आता मेरे परिवार जनों मोदी ने गरीब दलीद पिछडे आधिवासी परिवारों को पक्के घर की गारंटी दी है अभी तक इसके तहट देश में चार करोड़ परिवारों को अपने पक्के घर मिल चुके हैं यहाँ MP में भी अभी तक लाखों घर गरीब परिवारों को दिये जा चुके हैं और आज भी इतनी बड़ी मात्रा में गरों का लोकारपन किया गाए जमीन लोगों की सरकार दिल्ली में थी तब गरीबों के घर के नाम पर भी सिर्फ लूट होती थी यह लोग जो गर बनवाते थे वो रहने लाइक भी नहीं होते थे देश बर में ऐसे लाखों लाभारती थे जिन्नोंने कभी उन गरों में पैर तक नहीं रखा लेकिन आज जो गर बन रहे हैं उनमें खुशी-खुशी गर प्रवेश हो रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि यह घर हर लाभारती बहन भाई खुद अपने हिसाब से बना रहा है अपने सपनों के नुरुप अपनी जरुतों के हिसाब से अपना गर बना रहा है हमारी सरकार जैसे जैसे काम होता जाता है टेकनोलोजी उनके माध्यम से मोनिटर होता है और तुरंत उसके खाते में सिधे पैसे भेज देती है कोई चोरी नहीं होती है, कोई कटकी कमपने नहीं, कोई प्रक्ताचार नहीं और उसका घर बनना आगे बढ़ जाता है पहले घर के नाम स्रिफ चार दिवारे खड़ी होती थी आज जो घर मिल रहे हैं इनमें टॉइलेट, बिजली, नल से जल, उजवला की गैथ सब कुछ एक साथ मिलता है आज यहां ग्वालियर और शोपुर जिले के लिए एहम जल परियोजनाओं का भी काम शुरू हुआ है ये भी इन घरों में पानी की सप्लाई में मदद करेगी साथियों इन घरों की लक्ष्मी याने मेरी माताए बेने घर की मालिक हो ये भी मोदी ने सुनिस्ठित किया है आपको पता है न कि पीएम आवाज योजना के घरों की रजिस्ट्री महिलाओं के नाम भी होती है पीएम आवाज योजना के घरों से करोडों बेने लखपती हुई है जिनके नाम कोई संपती नहीं थी उनके नाम पर लाखों के घर रजिस्ट्र हुए है आज भी जो घर मिले हैं उनमें से ज़्यादातर घरों की रजिस्ट्री बेनों के नाम पर है और भाईव बेनों, मोदी ने अपनी गरंटी पूरी की है, मैं एक गरंटी आप बेनों से भी चाहता हूँ मैं जड़ा बेहनों से पूछना चाहता हूँ मैंने तो मेरी गरंटी पूरी की आप एक गरंटी देगी आप मुझे गरंटी देगी पक्का देगी तो मुझे गरंटी चाहिए गर मिलने के बाद अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाना है कोई न कोई काउशल सिखाना है करोगे आपकी इस गयरंटी मुझे काम करने की ताकत देती है मेरे परिवार जिनो नारी शसक्तिकरन भारत के लिए बोड बैंक का नहीं बलकि राष्ट कल्यान का राष्ट निर्मान का एक समर्पित मिशन है हमने देखा है कि पहले अनेग सरकारे आई गई हमारी बेहनों को लोगसबा और सौंसद में 33 प्रतिशत आरक्षन के जूटे वादे करके बार बार बोट मांगे गए लेकिन सौंसद में साजिस करके कानून मनाने से रोका गया बार बार रोका गया लेकिन मोदी ने बेहनों को गारंटी दी और मोदी की गारंटी याने हर गारंटी के पुरा होने की गारंटी आज मारी शक्ति वंदियन अधिनियाम एक सच्चाई बन चुका है मैं इस सभाव है और आगे के लिए भी मैं चाहूंगा अपनी ये विकास की गाथा में हमारी मात्रु शक्ति की भागिदारी और ज्यादा बड़े और प्रगति का रास्ता खुले उसी दिशा में हमने आगे जाना है भाईयो बेहनो आज विकास की चितनी परीजे उजना हमने आगू की है वो सारी हमें ये कानून पास होने से एक ताकत मिलने वाली है मेरे परिवार जनो ग्वालियर चंबल आज अउसरों की भूमी बन रहा है लेकिन हमेशा स्तिती ऐसी नहीं थी जो कई कई देशंकों तक सरकार में रहे उसके नेता आज यहां बड़ी बड़ी बाते करते हैं इनका ट्रेक रेकोर्ड क्या है जो हमारी वास आती है जो फर्स्ट राइम बोटर्स हैं उन्होंने तो अपने पूरे जीवन में सिर्फ बाजेपा का सरकारी दे की है उन्होंने तो एक प्रकती जिल मंत्यप्रदेश देखा है विरोधी दलों के जो यह बड़बोले देता है इनको कई दसकों तक मंत्यप्रदेश में सातन का मोका मिला ने उनके शातन काल में गवाली और चंबल में अन्याय और अत्याचार ही फला पुला उनके सासन में सामा जिगन्याय हाच्चे पर था तब कमजोर की दलीद और पिछड़े की सुनवाई नहीं होती थी लोग कानून अपने हाथ में लेते थे सामा निजन का सड़क पर आना जाना मुश्किल हो गया था बहुत परिशम के हमारी सरकार इस ठेत्र को आज की स्थिति तक पहुंचा पाई है अब यहां से हमें पीछे नहीं देख रहा है मंद्ध पुदेश के लिए अगले पांच साल बहुत अहम है आज देखिए ग्वालियर में नया एर्पोर्ट टर्मिलल बन रहा है एलिवेटेड रोल बन रही है यहां हजार बेड का नया अस्पताल बनाए नया बसट्ड़ा अधुनिक रेल्वेस्टेशन नय स्कूल कॉलज एक के बादे पुरे गालियर के तस्वीर बदल रही है एसा ही हमें पुरे मदब देश के तस्वीर बदल ली है और इस नहीं है आड़ वाली इंजिन के सरकार जरूरी है साथियों आधुनिक इंफ्रास्टेक्टर से जीवन सुगम तो होता ही है यह समुरुद्धी का भी रास्ता है आज ही जाववा, मंसौर और अक्लाम को जोडने वाली आठ लेंड के एक्प्रेजवे का भी लुकारफण हुआ है पिछली सतावदी का मदब देश टू लेंड की अच्छी सड़कों के लिए भी तरस्ता था अब आज एमपीक में आठ लेंड के एक्प्रेजवे बन रहे है इंदोर, दिवास और हर्दा को जोडने वाली फोर लेंड सड़क पर भी आज काम हुचुरू आए रेलवे के ग्वालियर से सुमावली सेक्शन को ब्रॉड गेज में बदलने का काम भी पूरा कर लिया गया है अभी इस पर पहली ट्रेन को हरी जंडी भी दिखाए गई है कनेक्टमीटी के इन सभी कारियों से इक्षेतर को बहुत बड़ा लाप होने वाला है जाधियों आधुनिक इंफ्राटेक्टर और अच्छी कानून व्यवत्ताते किसान हो या फिर उद्योग व्यापार कारोवार सब फलते फुलते हैं जहां विकास विरोधियों की सरकार आती हैं वहाँ दोनों सिट्रम चर्मरा जाते हैं आप राजिस्तान में देखिए सर्याम गले काटे जाते हैं और वहाँ की सरकार बेगती रहती हैं यह विकास विरोधियों जहां जाते हैं वहाँ तुष्ठी करण भी आता है इससे गुंडे अपरादी दंगाई और प्रस्टाचारी बेलगाम हो जाते हैं महिला ओपर दली पिछडे आदिवासियों पर अत्याचार बढ़ते हैं बीते सालों में इन विकास विरोधियों के राज्यों में क्राइम और करप्शन सबस्यतिक पड़ा है मेरे परिवार जनो हमारी सरकार हर वर्क हर छेत्र तक भी कास पहुंचा रिगली सबर्पीत है जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोधी पूछता है मोधी पूजता है मैं आप से जानना चाहता क्या 2014 से पहले किसी ने दिव्यांग सब्द सुना था जो शारीक रुप से किसी चनोती से गिरे रहते से उन्हें पहलों की सरकारों द्वारा ऐसे ही बेसारा छोड़ दिया गया था यह हमारी सरकार है जिसने दिव्यांग जनों की चिंता की उनके लिए आधुनिक उपकरान मोहिया कराए उनके लिए कॉमन साइन लेंगवेज भिक्सित करवाई आज यहां ग्वालियर में दिव्यांग साथियों के लिए नए स्पोर्ट सेंटर का उद्गाटन हुआ है इससे देश में एक बड़े स्पोर्ट हपके रुप्पे ग्वालियर के पैचान और ससकत होगी और साथियों मेरी बात में विश्वास करना दुनिया के अंदर खेल की चर्चा होगी दिव्यांग जनों के खेल की चर्चा होगी गालियर का नाम रोशन होने वाला है लिख लिखिए और इसलिए मैं कहता हूँ जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोधी पूछता है उनको मोधी पूछता है इतने सालों तक देश के छोटे किसानों को किसे ने नहीं पूछा इन छोटे किसानों को मोधी ने पूछा उनकी चिंता की PM किसान सम्मान नितिके माध्यम से देश के हर छोटे किसान के खाते में अब तक 28,000 रुपिये हमारी सरकार ने भेजे हैं हमारे देश पे 5.5 करोड छोटे किसान ऐसे हैं जो मोटा अनाज उगाते हैं मोटां अज उगाने वाले छोटे किसानों के भी पहले किसी ने चिंता नहीं की, ये हमारी सरकार है, जितने मोटे अनाच को स्री अन्न की पहचान दी है, उसे दुनिया भर के बाजारों में ले जा रही है, जाद क्यों हमारी सरकार की इसी भावना का इक और बड़ा प्रमाण पीम विश्व कर्माई हो जना है हमारे कुमार भाइबेन, लोहार भाइबेन, सुतार भाइबेन, सुनार भाइबेन, मालाकर भाइबेन, दरजी भाइबेन, दोभी भाइबेन, जूतेर बनाले वाले भाइबेन, बाल काटने वाले भाइबेन, ऐसे काम करने वाले लोगों के लिए अनेक साथी हमारे जीवन के महत्वपुन सम रहे इनके मिना जीवन की कल्पना भी है संभव इनकी सोथ आधाली के इतना दसकों बाद हमारी सरकार ने लिए ये साथी समाज में पीछे रह गए थे अब इनको आगे लाने का बहुत बड़ा भ्यान मोधी ने चलाया है इन साथियों को ट्रेंडिंग देने के लिए हजार रुपिय सरकार देगी आधुनी कुप करोन के लिए पंदरा हजार रुपिय भाजपा सरकार देगी लाखो रुपिय का सत्ता रण भी इन साथियों को दिया जा रहा है विश्व कर्मा साथ्यों को रिन की गरंटी मोदी ने लिए केंदर सरकार ने लिए मेरे परिवार जनो देश के विकास विरोधी राजरितिक दल मत्रपदेश को पिछे ले जाने की इच्छा रखते हैं जबके हमारी डेबल इंजीर की सरकार बविश्की सोच रखती है इसलिए विकास का भरोता सिर्फ पर सिर्फ डबल इंजीरी सरकार पर कर सकते हैं मत्रपदेश को विकास के पहमाने पर देश पर टॉप के राज्यों में लाने की गरंटी सिर्फ हमारी सरकार दे सकती है मैं अभी शिवराज जी बता रहे थे कि स्वच्चता में मद्यप्रदेश देश में नंबर एक है आज गांधी जनती है गांधी जी स्वच्चता की बात करते थे कल पूरे देश में स्वच्चता का कारकम हुआ एक भी कॉंग्रेशी को आपने स्वच्चता करके देखा क्या स स्वच्चता करने के लिए अपील करते देखा क्या क्या मद्यप्रदेश का स्वच्चता में नाम नंबर एक हुआ है यह भी कॉंग्रेस वालों को पसंद नहीं है वो मद्यप्रदेश का क्या भला करेंगे भईया ऐसे लोगों पर वरोजा कर सकते हैं क्या और इसलिए मैं आशिरवाद देने आये मैं ग्वाली चम्मल के आपसाथियों को इतनी बड़ी संध्या में यहां आशिरवाद देने के लिए पधारने पर रजय से आभार व्यक्त करता हूं मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवा झाल